अमित, हम सबकी ज़िंदगी में बदलाव आते ही रहते हैं और कई बार ऐसी सिचुएशन हो जाती है कि उसमें एडजस्ट करना हमारे लिए काफ़ी मुश्किल हो जाता है। अब अगर हम पति-पत्नी के रिश्ते को ही लें, उसमें भी नोक-झोंक होती है, कुछ लोग उसको एंजॉय करते हैं लेकिन कुछ के लिए बहुत मुश्किल वो सफ़र हो जाता है। तो ऐसे में क्या किया जाए? मेंटल हेल्थ सेगमेंट में आज हम इसी पर बात करने वाले हैं।
भावना मुझे लगता है शायद ही कोई घर परिवार होगा जहाँ मियाँ बीवी के बीच में नोक-झोंक ना होती हो।
बिल्कुल, और शायद ये नोक-झोंक प्यार का ही हिस्सा है।
हम्म, लेकिन कब है कि ये नोक-झोंक मनमुटाव में बदल जाती है, इतनी बढ़ जाती है कि रिश्ते में दरार आ जाए। ऐसे में दोनों हस्बैंड वाइफ की मेंटल हेल्थ पर क्या असर पड़ता है और समाज उनकी कैसे मदद कर सकता है, इस विषय पर बातचीत के लिए यहाँ दूरदर्शन दिल्ली के स्टूडियोज़ में दो मेहमान हमारे साथ हैं। आइए उनका परिचय आपके साथ कराएँ। हमारे साथ हैं अलका आज़ाद जी, नमस्कार, असिस्टेंट कमिश्नर दिल्ली पुलिस।
और हमारे साथ हैं doctor R P Beniwal, professor department of psychiatry, RML hospital. आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
नमस्कार, सुप्रभात।
सुप्रभात। अलका जी, आपसे शुरू करेंगे।
जी।
भगवान ना करे अगर किसी घर परिवार में मियाँ बीवी के बीच में इतनी दरार आ गई कि आपस में नहीं बन रही, क्या दिल्ली पुलिस भी उनकी मदद कर सकती है?
हाँ, दिल्ली पुलिस बहुत हद तक उनकी मदद कर सकती है क्योंकि हमारी स्पेशलाइज यूनिट्स बन हैं, special police unit for women and children, जो कि मोतीबाग नानकपुरा के अलावा दिल्ली के हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक एक यूनिट है जो कि स्पेशली सिर्फ इन्हीं मैटर को हैंडल करते हैं। मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट के लिए हमारा ट्रेंड स्टाफ होता है जो कि इनकी बातों को सुनता है, समझते हैं और उसके बाद इन लोगों को एक प्लेटफॉर्म दिया जाता है कि ये लोग अपनी बात को रखें और अपनी बात कहें।
तो जब ये बात रख बात रखते हैं तो क्या झगड़े, क्या कारण क्या रहता है मोस्टली?
देखिए, कारण तो बहुत कारण होते हैं, छोटी-छोटी बातों का कारण भी बड़ा बन जाता है,
यस।
जी।
तो इसलिए कोई कारण, कोई एक स्पेसिफिक कारण नहीं होता है।
हम्म।
अ, कई बार होता है क्या है कि उनको सुनने वाला कोई नहीं होता है कि वो अपने मन की बात किससे कहे।
हम्म, हम्म। हम्म।
अपने अ, लड़की अगर अपने पेरेंट्स से कहती है तो उसको लगता है कि उनको दुख होगा, डिस्टर्बेंस होगी, मैं ऐसा किसको बताऊं मैं।
जी।
तो पुलिस एक ऐसी जगह है, पुलिस एक ऐसी संस्था है, एक इंस्टीट्यूट है जहाँ पर हम लोग उनकी काउंसलिंग के दौरान में उनको बहुत पेशेंस से सुनते हैं कि आप अपनी बात बताइए, चलिए कि क्या बात हुई है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, चलिए हमारी जनता को आज पता चल रहा है कि पुलिस भी आपको काउंसिल कर सकती है, आपको हेल्प कर सकती है, आपके रिश्तों को सुधारा जा सकता है। डॉक्टर बेनीवाल, अ, अगर हम बात करें एडजस्टमेंट की, ऐसा मतलब क्या हो जाता है कि कुछ लोग बहुत आसानी से एडजस्ट कर लेते हैं लेकिन कुछ लोगों को बहुत दिक्कत आ जाती है?
देखो, ये अ, हर व्यक्ति का अपना अपना इंडिविजुअल पर्सनैलिटी होती है, अपना व्यक्तित्व होता है। और कुछ लोग छोटी सी चीज़ को अपना ईगो के ऊपर ले लेते हैं और अपने स्वाभिमान के साथ जोड़ लेते हैं और वो उस समय ये नहीं देखते कि इसका क्या परिणाम होगा, और भावुकता के अंदर वो कुछ ऐसा ज़्यादा बोल जाते हैं जिसको हम कह सकते हैं कि कई बार स्लिप ऑफ टंग हो जाती है, चाहते नहीं है लेकिन फिर भी स्लिप ऑफ टंग, और कुछ ऐसे वर्ड निकल जाते हैं मुंह से कि सामने वाले के स्वाभिमान को बहुत ज़्यादा चोट पहुंचती है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ऐसी चीज़ों में जो हम देखते हैं कि जो कपल्स होते हैं, न्यूली मैरिड कपल्स होते हैं, उनके अंदर ये छोटी छोटी चीज़ें हैं वो बहुत बड़ी बन जाती हैं।
जी। हम्म हम्म।
इशू कुछ नहीं होता।
हम्म हम्म।
जब वो हमारे पास आते हैं या जैसे पुलिस फैमिली काउंसलिंग में जाते हैं, पुलिस इंटरवेंशन सेंटर, तो वहाँ निकलता कुछ भी नहीं है।
जी।
उन 90% केसेस के अंदर सिर्फ छोटी छोटी चीज़ें और बहुत बड़ी बना दी जाती हैं।
हम्म।
जी, इसलिए बिल्कुल, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि संवाद हो।
जी।
तो इसका मतलब है ज़रूरी नहीं कि उन्हें पुलिस स्टेशन आना है, जो क्राइम अगेंस्ट वुमेन सेल है वो फिर एक सेपरेट सेल है।
जी। बिल्कुल सेपरेट सेपरेट यूनिट है, सेपरेट सेटअप है एक प्रॉपर, जहाँ
अच्छा।
हम्म हम्म।
पर हमारे पुलिस ऑफिसर्स जो कि वेल ट्रेंड होते हैं इस फील्ड में, उनको ट्रेनिंग दी जाती है स्पेशली कि आपको किस तरह से उनको सुनना है, उनको किस तरह से हैंडल करना है, क्योंकि एक ट्रॉमेटिक कंडीशन में होते हैं वो लोग।
अच्छा।
जी।
तो उनको लगता है कि हमारी कोई बात सुनने वाला है तो हम उनको अपने दिल की बात खुल करके बोल सकते हैं। यहाँ पर एक ही ऐसा प्लेटफॉर्म है और सबके सामने उनकी काउंसलिंग नहीं होती है, उनकी काउंसलिंग इंडिविजुअल सेपरेटली होती है।
हम्म हम्म। जी।
एक ऑफिसर के साथ में जो कंप्लेनेंट है या जो उसके हस्बैंड हैं या फैमिली मेम्बर्स हैं, तो उनकी वन बाय वन काउंसलिंग होती है, फिर जॉइंट सेशन भी लेते हैं हम लोग।
जी। ओके, मैं वही आपसे जानना चाह रही थी कि अक्सर क्या होता है जब पति और पत्नी के बीच में नोकझोंक होती है तो उस पर कई बार रीज़न फैमिली भी होती है कि फैमिली की तरफ से कुछ ऐसा हुआ कि इसलिए बीच में उनके दरार आई।
बिल्कुल।
तो ऐसे में क्या पूरी फैमिली को काउंसिल किया जाता है, किस तरीके से पूरे मैटर को देखा जाता है?
देखिए, होता क्या है कि शुरू में हम लोग जो काउंसलिंग करते हैं वो हम हस्बैंड वाइफ की इंडिविजुअल प्लस जॉइंट सेशन में काउंसलिंग करते हैं। उसके बाद में अगर हमको लगता है कि भाई हाँ फैमिली इंटरवेंशन की भी ज़रूरत है, फैमिली को भी थोड़ा समझाने की, उनको भी थोड़ा सा स्पेस देने की ज़रूरत है कि उनको समझें, तो फैमिली काउंसलिंग भी हम लोग कराते हैं साथ में।
जी।
तो उसका असर ये होता है कि जब फैमिली की काउंसलिंग होती है तो उसका पॉजिटिव असर उन हस्बैंड वाइफ के ऊपर पड़ता है, वो एक पॉजिटिविटी लेके चलते हैं।
जी।
जी।
उससे पहले क्या होता है कि वो अपनी अपनी बात ही कहते हैं, दूसरे की बात को सुनना नहीं चाहते, समझना नहीं चाहते।
हम्म।
उनको लगता है हम ही सही बोल रहे हैं, सामने वाला गलत है।
जी, तो जैसा अलका जी कह रही हैं कि जब काउंसलिंग होती है दंपत्ति की, परिवार के सदस्यों की, तो सकारात्मक बदलाव देखा गया है। इस समय बहुत से लोग डीडी मॉर्निंग शो देख रहे हैं। डॉक्टर बेनीवाल, आप साइकेट्रिस्ट हैं, अगर किसी घर परिवार में मियाँ बीवी की नहीं बन रही, कैसे काउंसलिंग करेंगे आप?
हमारे पास जैसे जो कोई कपल आता है या कई बार तो इंडिविजुअल भी आते हैं, सबसे पहले या तो हस्बैंड आएगा या वाइफ आएगी, उनकी जब डिटेल हिस्ट्री लेते हैं तो उससे पता चलता है कि ये एडजस्टमेंट डिसऑर्डर से ज़्यादा कुछ नहीं है, क्योंकि इनके अंदर जो इश्यूज हैं वो एडजस्ट करने के हैं और उसकी वजह से उनके सेकेंडरी सिम्टम्स डेवलप हो जाते हैं, जैसे एंजाइटी के सिम्टम्स हैं, डिप्रेशन के सिम्टम्स हैं, इंसोम्निया है, जैसे नींद नहीं आ रही है, भूख नहीं लगती है, इरिटेट रहने लग जाते हैं और फिर उनकी जो एफिशिएंसी है वर्क की वो भी धीरे धीरे कम होती चली जाती है और वो चीज़ विशेष साइकिल बन के और ज़्यादा झगड़े को बढ़ा देती है और चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं।
सॉल्यूशन?
सॉल्यूशन ये है कि हम उसको फाइंड आउट करते हैं कि रूट कॉज क्या है।
हम्म, हम्म।
तो निकलता है कि इनका Marital Conflict है, सिंपल सी चीज़ है। और Marital Conflict जिसे हम कहते हैं कि न्यूली वेड्स कपल्स होते हैं, उनके अंदर छोटे छोटे इश्यूज के ऊपर, जैसे अभी आप बता रहे थे फैमिली, फैमिली की बातें, एक दूसरे हस्बैंड वाइफ की फैमिली के बारे में बहुत ही सावधानी से कमेंट करे, है ना, वाइफ हस्बैंड की फैमिली के बारे में बहुत सावधानी से कमेंट करे, क्योंकि ये एक दूसरे को बहुत ज़्यादा चुभती हैं।
चुभते हैं।
जी।
और इसी चीज़ को अगर वो स्टार्टिंग में जो initial two to five years का जो पीरियड होता है उसमें अगर ध्यान रखें और एक दूसरे का रिस्पेक्ट करें, फैमिली का रिस्पेक्ट करें, इन लॉज का, एक दूसरे का इन लॉज का रिस्पेक्ट करें, कि बहुत सारी चीज़ें हम यहीं पे ठीक
हम्म, हम्म।
ले ये एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि जैसा डॉक्टर बेनीवाल ने कहा न्यूली वेड्स या दो चार पाँच साल शादी को, आपके पास जो केसेस आते हैं ये न्यूली वेड दो चार पाँच साल या दस बीस साल की शादी के बाद वाले भी आते हैं?
कर सकते
हर तरह के आते हैं हमारे पास, न्यूली वेड भी आते हैं और काफ़ी लंबे अरसे तक जो लोग शादीशुदा ज़िंदगी बिता चुके होते हैं उनकी कंप्लेंट भी हमारे पास आ जाती है।
अच्छा जी,
जी।
तो कोई एक टाइम लिमिट नहीं है इसमें कि न्यूली वेड कपल्स ही आएँगे या बीस तीस साल वाले भी आ जाते हैं हमारे पास, क्योंकि उनके भी डिस्प्यूट हैं अलग अलग एंगल के, अलग अलग तरह के।
हम्म, हम्म। मतलब हर जी। जी। अ, डॉक्टर बेनीवाल, अगर, अ, अ, अगर हम इस चीज़ को समझें कि आपको, आपने कहा कि वो जो शुरू के कुछ, अ, दिन होते हैं, शुरू के कुछ महीने होते हैं शादी के, तो क्या ऐसा नहीं होना चाहिए कि जब आप, अ, एक शादी के बंधन में बंध रहे हैं तो उससे पहले एक काउंसलिंग हो जाए, या उस दौरान जब शुरू के शुरुआती दिन है तब एक काउंसलिंग ली जाए ताकि आपका आगे का सफ़र इसी इजी।
हैं। बिल्कुल, आजकल प्रोफेशनल्स ये काम कर रहे हैं, लेकिन ये बहुत ही मेट्रोज के अंदर ही पॉसिबल है, है ना, लोग अवेयर भी नहीं हैं। लेकिन हाँ, कुछ ग्रुप्स चला रहे हैं, लेकिन उसके लिए हम कहेंगे तो बहुत ही इलाइट क्लास लोग हैं जो बहुत ज़्यादा इसके लिए मतलब उनको इस चीज़ का पूरा अवेयरनेस है, वो लोग लेते हैं।
हम्म, हम्म।
अदरवाइज पहले से कोई परसीव नहीं करता कि मेरी शादी के बाद क्या होना है। सभी लोग पॉजिटिव माइंड से चलते हैं, पॉजिटिव थॉट से चलते हैं, लेकिन कंडीशंस ऐसी डेवलप हो जाती हैं, छोटी छोटी इशू जिसका पहले से आप सोच भी नहीं सकते, और उसकी वजह से दोनों के अंदर कॉन्फ्लिक्ट हो जाए।
हम्म, हम्म, हम्म।
जहां मैडम ने कहा कि हर एज के आते हैं, बिल्कुल ठीक है। लेट एज के अंदर ये अगर इश्यूज आते हैं तो उसमें ज़्यादातर केसेस में हम देखते हैं कि साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर होते हैं, जैसे आ, कहीं ना कहीं कोई आ, मतलब इनफिडिलिटी का केस होता है, करेक्टर जिसको कहते हैं, स्पाउस के अंदर करेक्टर का कुछ इश्यूज आ जाते हैं, या जैसे सब्सटेंस इंटेक हैं, नशे की प्रवृत्ति होती है, या कहीं ना कहीं फाइनेंशियल लॉसेज होते हैं, फाइनेंस कहीं और वो देते हैं।
जैसे ओके
कई बार स्पाउस वाइफ को लगता है कि ये अपने पैसे हैं अपनी फैमिली को दे रहे हैं, ब्रदर सिस्टर्स को दे रहे हैं, तो ये ठीक नहीं है। और आपस में उनमें संवाद की कमी होती है, एक दूसरे के साथ ढंग से वो खुल के शेयर नहीं करते हैं, तो उसकी वजह से उनके कहीं ना कहीं मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है। तो ये चीज़ें उस टाइम पे भी बढ़ जाती हैं।
जी, तो फाइनेंसेस की जब पुलिस बैठती है, मीडिएट कराती है, तो क्या सेटलमेंट क्या निकलता है फिर? क्या फाइनेंस भी आता है उसमें?
उसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। फाइनेंस भी एक एंगल होता है, क्योंकि लेडी चाहेगी मुझे घर चलाना है तो मुझे पैसा दो।
पर अगर लेडी खुद भी काम कर रही हो तो?
हस्बैंड अगर खुद भी काम कर रही होती है तो भी, क्योंकि जॉइंटली ही घर चलता है, मीन्स के हस्बैंड वाइफ दोनों मिलकर के अगर घर चलाते हैं तो कहीं पर ऐसा इशू आ जाता है कि हस्बैंड कंप्लेनेंट जो बोलती है कि मेरा हस्बैंड है वो मेरे पैसे भी खर्च कर देता है, तो मेरे पैसे पर उसका राइट नहीं है, उसको उसको ही घर चलाना चाहिए।
बिल्कुल। जी।
तो छोटे छोटे ये इश्यूज़ होते हैं जो कि बाद में बढ़ जाते हैं इश्यूज़ ये। तो मेन हमारे पास काउंसलिंग के दौरान में इशू यही आता है कि वो लोग आपस में बात करना बंद कर देते हैं कि इनको कहने से कोई फ़ायदा नहीं है, ये तो सुनते ही नहीं है, ये तो अपने माँ बाप की ही बात को मानते हैं, मेरी तो सुनते ही नहीं है, तो इसलिए मैं बात ही नहीं करती हूँ।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
सबसे बड़ा ख़राब फैक्टर यहाँ आ जाता है जब वो लोग आपस में बात करना बंद कर देते हैं।
जी।
तो जब हम लोग काउंसलिंग के दौरान में हम सब सुनते हैं तो हमें पता लगता है कि ये तो लंबे अरसे से बात ही नहीं कर रहे हैं, टू the point relevant से बात की, अपने अपने काम पे चले गए। तो जहाँ पे कम्युनिकेशन कम होता है तो वहाँ पर अपने अपना सोचना उनका ज़्यादा चलता है, इंटरनल थॉट ज़्यादा चलने लग जाते हैं।
लेकिन अपने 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 साथ अगर उनका बेटा भी है, बच्चा भी है, बेटी है, तो उस पर क्या असर पड़ता है फिर?
जी। बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है बच्चों के ऊपर, क्योंकि बच्चों की जो परवरिश जिस घर में इस टाइप के पेरेंटल कॉन्फ्लिक्ट के बीच में जो परवरिश होती है, उसका उन बच्चों के जो अडल्ट एज है उसमें आके वो पता चलता है कि यार इसको ये ये सिम्टम्स आ गए, क्योंकि बच्चे डेली सफ़र करते हैं, वो बोल भी नहीं पाते, एक्सप्रेस भी नहीं कर पाते।
जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो आ, मैं यही कहूँगा कि कम से कम हस्बैंड वाइफ अपने घर में अगर छोटे बच्चे हैं तो उनके सामने कम से कम अपने झगड़े ना सुलझाएं, है ना।
हम्म। जी।
वो अकेले में बात करें, बैठ के बात करें, हर चीज़ का सॉल्यूशन है अगर वो पॉजिटिव माइंड से
जी,
हम्म।
देखें इस चीज़ को।
जी।
लेकिन बच्चों के सामने करेंगे तो कल को बच्चों को भी ये न्यूरोटिक प्रॉब्लम्स जैसे एंजाइटी है, डिप्रेशन है, उनकी जो टीन एज के बाद जो ट्वेंटी थर्टी ईयर्स की एज में डेवलप होने के चांसेस रहते हैं।
तो आपके पास जब लोग आते हैं केसेस को लेके, ऐसा भी हुआ है कि बच्चों को भी काउंसिल करना पड़ा हो?
हाँ नहीं, जब बच्चों की काउंसलिंग के लिए अलग ही यूनिट होती है तो उनको हम सेपरेटली बच्चों को हम इस काउंसलिंग के दौरान में नहीं इन्वॉल्व करते हैं और कोशिश करते हैं कि बच्चों को हमारे पास ना लेकर के आएँ।
जी।
और अगर काउंसलिंग की ज़रूरत है तो हमारा स्टाफ होता है वो उनको, जब प्रोफेशनल काउंसलर
जी।
जी।
भी हमारे पास वुमेन सेल में होते हैं, तो जो प्रोफेशनल काउंसलर होते हैं उन लोगों को हम होम विजिट भी करा देते हैं कि
अच्छा। ओके।
ओके।
आप होम घर में जाएं और उनके फैमिली मेम्बर से मिलें, उनका एटमॉस्फेयर देखें कि किस तरह का है। तो जो प्रोफेशनल काउंसलर हर एक वुमेन सेल में भी अटैच्ड हैं। तो प्रोफेशनल जी
जी, एक मिनट शेष है, चलते चलते क्या टिप्स देंगे आप ताकि हर घर परिवार में मियाँ बीवी की अच्छी बने, हार्मनी हो?
बस कम्युनिकेशन अपना ब्रेक ना करें,
हम्म।
जी।
बात करते रहें, अपने मन की बात एक दूसरे से शेयर करें
हम्म।
हम्म।
और एक पॉजिटिविटी वाला जो फैक्टर है उसको रखें कि हम जो बात कर रहे हैं तो दूसरा भी उसको समझे और अपने लाइफ पार्टनर को समझे एटलीस्ट।
जी। हम्म।
जी, और पुलिस का डर भी हटे, साइकियाट्रिस्ट का स्टिग्मा भी दूर हो।
स्टिग्मा भी दूर हो, बिल्कुल
बिल्कुल, और पति पत्नी एक दूसरे का रिस्पेक्ट करें, क्योंकि हर
रिस्पेक्ट।
हम्म।
इंसान बराबर होता है और जब आप मैरिज करते हैं तो एक दूसरे को बराबर समझ के ही आप मैरिज करते हैं। उस कॉन्ट्रैक्ट में, मैरिज एक कॉन्ट्रैक्ट है, तो अगर आप एक दूसरे का रिस्पेक्ट करेंगे, अपने इन लॉज का रिस्पेक्ट करेंगे, तो ये प्रॉब्लम्स काफ़ी चीज़ें आप अपने आप सुलझा सकते हैं। फिर भी अगर ज़रूरत हो तो साइकेट्रिस्ट की हेल्प लेने से बिल्कुल ना झिझकें, क्योंकि ये ये स्टिग्मा नहीं होना चाहिए।
यस।
आप साइकेट्रिस्ट के पास जा रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप मेंटली इल हो गए।
जी। जी। जी।
आप बहुत सी चीज़ों के लिए साइकेट्रिस्ट को कंसल्ट कर सकते हैं, सिंपल स्लीप के लिए, सिंपल एंजाइटी के लिए, घबराहट के लिए, पैल्पिटेशंस के लिए, और सिंपल हम जैसे टोबैको चेविंग है, अल्कोहल ड्रिंकिंग है, उन सब के लिए आप छोटी छोटी चीज़ों के लिए जा सकते हैं।
बिल्कुल। बहुत, बहुत ही अच्छा। हम्म। जी। जी। जी, यानी निष्कर्ष ये निकला कि कम्युनिकेशन ज़रूर हो किसी भी रिश्ते में, ट्रस्ट हो, रिस्पेक्ट हो, लेकिन भगवान ना करे अगर कहीं दरार आ जाए तो पुलिस का डर मत रखें, साइकेट्रिस्ट का स्टिग्मा ना रखें, मदद मौजूद है, मदद मांगे।
तो पुलिस के
आज हमें इस विषय पे समझाने के लिए अलका जी आपका, डॉक्टर बेनीवाल आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
thank you
Thank you
Thank you very much.
thank you
Thank you.
so much.
very much.